नमस्कार, मैं doctor Namita Verma, academic consultant, Uttarakhand open university, अर्थशास्त्र विभाग। हमारा आज का विषय है आर्थिक विकास के अंतर्गत आर्थिक विकास का अर्थ तथा माप। आज के इस प्रगतिशील युग की मुख्य समस्या आर्थिक विकास की समस्या है। वर्तमान आर्थिक जगत में आर्थिक विकास का विचार एक महत्वपूर्ण स्थान रखता है तथा अधिकांश अर्थशास्त्रियों द्वारा किए जाने वाले चिंतन का यह एक केंद्र बिंदु बना हुआ है। आर्थिक विकास, जैसा कि इस शब्द से स्पष्ट होता है, का अर्थ है अर्थव्यवस्था में सभी क्षेत्रों में उत्पादकता के स्तर को बढ़ाना। अर्थव्यवस्था के सभी क्षेत्रों में उत्पादकता को बढ़ाना ही आर्थिक विकास कहलाता है। आर्थिक विकास से अभिप्राय राष्ट्रीय आय में वृद्धि करके निर्धनता को दूर करना तथा जीवन स्तर में सुधार करना है। आर्थिक विकास की एक सर्वमान्य परिभाषा देना अत्यंत कठिन है, क्योंकि आर्थिक विकास में अभिरुचि रखने वाले अर्थशास्त्रियों ने इस शब्द की परिभाषा विकास के विभिन्न आधारों को दृष्टि में रखकर देने का प्रयास किया है। एक संप्रदाय के अनुसार आर्थिक विकास का अर्थ कुल राष्ट्रीय वास्तविक आय में वृद्धि करना है तो दूसरी विचारधारा के लोगों ने प्रति व्यक्ति वास्तविक आय में की जाने वाली वृद्धि को आर्थिक विकास की संज्ञा दी है। मायर व बाल्डविन के अनुसार आर्थिक विकास एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें दीर्घकाल में किसी अर्थव्यवस्था की वास्तविक राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है। प्रोफेसर लुइस के अनुसार आर्थिक विकास का अर्थ प्रति व्यक्ति उत्पादन में वृद्धि से लगाया जाता है। प्रोफेसर विलियमसन्स के अनुसार आर्थिक विकास तथा वृद्धि से उस प्रक्रिया का बोध होता है जिसके द्वारा किसी देश अथवा प्रदेश के निवासी उपलब्ध साधनों के उपयोग प्रति व्यक्ति वस्तुओं के उत्पादन में निरंतर वृद्धि के लिए करते हैं। इन तीन परिभाषाओं से तीन महत्वपूर्ण बातें समान रूप से परिलक्षित होती हैं। पहला है प्रक्रिया।
आर्थिक विकास एक सतत प्रक्रिया है, जिसका अर्थ कुछ विशेष प्रकार की शक्तियों के कार्यशील रहने के रूप में लगाया जाता है। इन शक्तियों को एक अवधि तक निरंतर कार्यशील रहने के कारण आर्थिक घटकों में सदैव परिवर्तन व विवर्तन होते रहते हैं। यद्यपि इस प्रक्रिया के फलस्वरूप किसी अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों में परिवर्तन तो होता है, किंतु इस प्रक्रिया का सामान्य परिणाम राष्ट्रीय आय में वृद्धि होना है। दूसरा है वास्तविक राष्ट्रीय आय, रियल नेशनल इनकम। आर्थिक विकास का संबंध वास्तविक राष्ट्रीय आय की वृद्धि से है। ध्यान रहे, वास्तविक राष्ट्रीय आय की वृद्धि से अभिप्राय किसी राष्ट्र द्वारा एक निश्चित काल में उत्पादित समस्त वस्तुओं एवं सेवाओं के विशुद्ध मूल्य में होने वाले वृद्धि से लगाया जाता है, न कि मौद्रिक आय की वृद्धि से। चूँकि आर्थिक विकास को मापने के लिए राष्ट्रीय आय को ही आधार माना जाता है, इसलिए किसी देश का आर्थिक विकास तभी माना जाएगा जब उस देश में वस्तुओं और सेवाओं का उत्पादन निरंतर बढ़ता रहे। कुल राष्ट्रीय उत्पादन में से मूल्य ह्रास अथवा मूल्य स्तर में हुए परिवर्तनों को समायोजित करने पर विशुद्ध राष्ट्रीय उत्पादन प्राप्त हो जाता है। तीसरा है दीर्घकालीन अथवा निरंतर वृद्धि। आर्थिक विकास का संबंध अल्पकाल से ना होकर दीर्घकाल से होता है। दूसरे शब्दों में विकास की यह प्रक्रिया एक या दो वर्षों में होने वाले अल्पकालीन परिवर्तनों से संबंधित नहीं होती, बल्कि 15 से 20 वर्षों का दीर्घकालीन परिवर्तनों से संबंधित है। इसलिए अगर किसी अर्थव्यवस्था में किन्हीं अस्थायी कारणों से देश की आर्थिक स्थिति में सुधार हो जाता है, जैसे कि अच्छी फसल अथवा अप्रत्याशित निर्यात होना, तो इसे आर्थिक विकास नहीं समझना चाहिए, क्योंकि आर्थिक विकास विशेष घटकों से प्रभावित होने वाला विकास है। अब हम बात करेंगे आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में क्या अंतर है। आमतौर पर आर्थिक विकास तथा आर्थिक वृद्धि में कोई अंतर नहीं किया जाता, किंतु प्रोफेसर शुम्पीटर तथा श्रीमती हिक्स ने इन दोनों शब्दों में भेद करने का प्रयास किया है। आर्थिक वृद्धि एक स्वाभाविक एवं सामान्य प्रक्रिया है, जिसके लिए समाज को कोई विशेष प्रयत्न नहीं करना होता। इसके विपरीत आर्थिक विकास के लिए विशेष प्रयत्नों का किया जाना ज़रूरी है।
अर्थात आर्थिक विकास की प्रक्रिया के अंतर्गत अर्थव्यवस्था में संरचनात्मक परिवर्तनों का होना आवश्यक है, ताकि विद्यमान आर्थिक व्यवस्था को आमूल परिवर्तित किया जा सके। प्रोफेसर शुम्पीटर के अनुसार विकास स्थिर अवस्था में होने वाला एक ऐसा असतत एवं स्वतः परिवर्तन है, जो पहले से स्थापित संतुलन की अवस्था को हमेशा के लिए बदल देता है, जबकि इसके विपरीत वृद्धि दीर्घकाल में घटित होने वाला एक क्रमिक तथा स्थिर गति वाला परिवर्तन है, जो बचत और जनसंख्या की दर में होने वाली सामान्य वृद्धि का परिणाम होता है। इस प्रकार जो उन्नति धीरे धीरे आर्थिक एवं सामाजिक तत्वों में होने वाले परिवर्तनों के कारण होती है, उसे आर्थिक वृद्धि कहते हैं। परंतु जब अर्थव्यवस्था में उन्नति की प्रबल इच्छा के तदंतर कुछ विशेष प्रयत्नों व क्रियाओं द्वारा क्रांतिकारी परिवर्तन लाए जाते हैं तो उसके फलस्वरूप होने वाली उन्नति को आर्थिक विकास कहा जाता है। याद रहे, उन्नति के ये दोनों स्वरूप दीर्घकालीन तथ्य हैं। प्रोफेसर शुम्पीटर ने आर्थिक विकास को आर्थिक उन्नति की अपेक्षा अधिक उपयुक्त माना है। श्रीमती हिक्स का इस संबंध में कहना है कि आर्थिक वृद्धि शब्द का प्रयोग विकसित देशों के लिए किया जाता है, क्योंकि इन देशों में उत्पादन के साधन पहले से ही विकसित होते हैं। इसके विपरीत विकास का संबंध अल्प विकसित देशों से है, जहाँ अशोषित व अर्धशोषित साधनों के पूर्ण उपयोग व विकास की संभावनाएँ विद्यमान होती हैं। संक्षेप में इन दोनों शब्दों में पाए जाने वाले मुख्य अंतर निम्न प्रकार हैं। पहला, आर्थिक वृद्धि स्वाभाविक, क्रमिक व स्थिर गति वाला परिवर्तन है। दूसरा, केवल उत्पादन में वृद्धि का होना। तीसरा, आर्थिक व संस्थागत घटकों में परिवर्तन होने पर स्वतः ही घटित होती रहती हैं। चौथा, वर्तमान साम्य की अवस्था में कोई आधारभूत परिवर्तन नहीं होता। पांचवा, आर्थिक उन्नति नियमित घटनाओं का परिणाम है। यह उन्नत देशों की समस्या का समाधान है। और अंत में आर्थिक वृद्धि स्थैतिक साम्य की स्थिति है।
अब अगर हम बात करें आर्थिक विकास की तो सबसे पहला है प्रेरित व असतत प्रकृति का परिवर्तन। नंबर टू, उत्पादन वृद्धि प्लस प्राविधिक एवं संस्थागत परिवर्तनों का होना। नंबर थ्री, विकास के लिए संरचनात्मक परिवर्तनों का किया जाना आवश्यक है। नंबर चार, नई शक्तियों से नए मूल्यों का निर्माण किया जाता है तथा प्रचलित साम्य में सुधार लाए जाते हैं। अगला है आर्थिक विकास उन्नति की प्रबल इच्छा एवं विशेष निर्देशन व सृजनात्मक शक्तियों का परिणाम है। यह अल्प विकसित देशों की समस्याओं को हल करने का एक समाधान है तथा आर्थिक विकास प्रावेगिक साम्य का एक रूप है। आर्थिक विकास का अर्थ व परिभाषा जान लेने के बाद एक स्वाभाविक सा प्रश्न उठता है कि आर्थिक विकास की प्रकृति क्या है, क्योंकि आर्थिक विकास का स्वभाव अर्थशास्त्र के स्थैतिक एवं गत्यात्मक स्वरूपों पर आधारित है। इसलिए यह अधिक उपयुक्त होगा कि पहले संक्षेप में इन दोनों शब्दों का अर्थ स्पष्ट कर लिया जाए। पहले बात करते हैं स्टैटिक इकोनॉमिक्स की। स्टैटिक शब्द का सामान्य अर्थ है स्थिर रहना तथा डायनेमिक शब्द का अर्थ है गतिमान होना। इसी प्रकार भौतिक शास्त्र में भी स्थैतिक शब्द से अभिप्राय विश्राम की अवस्था से होता है। इसके विपरीत अर्थशास्त्र में स्थैतिक शब्द का आशय गतिहीन अवस्था से नहीं होता, बल्कि उस अवस्था से होता है जिसमें परिवर्तन तो हो, परंतु इन परिवर्तनों की गति अत्यंत कम हो। प्रोफेसर हेराट ने स्थैतिक शब्द की परिभाषा कुछ इस प्रकार दी है। एक स्थैतिक संतुलन का अर्थ विश्राम की अवस्था से नहीं होता, बल्कि उस अवस्था से होता है जिसमें कार्य निरंतर रूप से दिन प्रतिदिन अथवा वर्ष प्रतिवर्ष हो रहा हो, परंतु उसमें वृद्धि अथवा कमी ना हो रही हो। इस सक्रिय परंतु अपरिवर्तनीय प्रक्रिया को स्थैतिक अर्थशास्त्र कहा जाता है। इस परिभाषा से यह तो स्पष्ट हो ही जाता है कि स्थैतिक अवस्था कोई विश्राम या गतिहीनता की अवस्था नहीं है, बल्कि इसमें क्षण प्रतिक्षण परिवर्तन होते हैं, परंतु यह परिवर्तन इतनी कम गति के होते हैं कि संपूर्ण अर्थव्यवस्था में कोई महत्वपूर्ण परिवर्तन दृष्टिगोचर नहीं होने पाता। आइए अब हम बात करते हैं डायनामिक इकोनॉमिक्स या गत्यात्मक अर्थशास्त्र की। परिवर्तन प्रकृति का नियम है। दिन के बाद रात, दुख के बाद सुख, धूप के बाद छांव तथा जन्म के बाद मृत्यु होना स्वाभाविक है। सत्यता तो यह है कि वास्तविक जीवन में पूर्ण स्थैतिक अवस्था कहीं देखने को मिलती ही नहीं है। परिवर्तनशीलता की इस प्रकृति को गत्यात्मक अर्थशास्त्र कहते हैं।
प्रोफेसर हेराट के अनुसार प्रावेगिक अर्थशास्त्र का संबंध विशेषतया निरंतर परिवर्तनों के प्रभाव तथा निर्धारित किए जाने वाले मूल्यों में परिवर्तन की दरों से होता है। प्रोफेसर जे बी क्लार्क के अनुसार प्रावेगिक अर्थशास्त्र के प्रमुख पाँच लक्षण निम्नवत हैं। पहला, जनसंख्या में वृद्धि। दूसरा, पूंजी एवं पूंजी निर्माण में वृद्धि। तीसरा, उत्पादन विधियों में सुधार। चौथा, औद्योगिक संगठनों के स्वरूपों में परिवर्तन। पांचवा, उपभोक्ता की आवश्यकताओं में वृद्धि। अतः हम यह कह सकते हैं कि आर्थिक विकास गत्यात्मक प्रकृति का है। आर्थिक विकास आज के इस प्रगतिशील युग का एक बहुचर्चित विषय है और प्रत्येक राष्ट्र विकास की इस दौड़ में दूसरे से आगे निकलना चाहता है। पर सवाल यह उठता है कि आर्थिक विकास की कसौटी अथवा मानदंड क्या हो, अर्थात किसी देश में आर्थिक विकास हो रहा है या नहीं, इस बात का पता कैसे लगाया जाए। आर्थिक विकास की माप हेतु विकासवादी अर्थशास्त्रियों ने निम्नलिखित मापदंड प्रस्तुत किए हैं। पहला, राष्ट्रीय आय वृद्धि मानदंड। मायर एवं बाल्डविन, कुटनेट्स, यंगसन व मीड जैसे विकासवादी अर्थशास्त्रियों ने किसी देश की वास्तविक राष्ट्रीय आय में होने वाली वृद्धि को उस देश के आर्थिक विकास का सूचक माना है। दूसरे शब्दों में, यदि किसी देश की वास्तविक राष्ट्रीय आय में वृद्धि हो रही है तो यह वृद्धि उस देश के आर्थिक विकास की एक कसौटी मानी जाए, बशर्ते ये वृद्धि निरंतर व स्थायी हो। उपरोक्त मत के विपरीत आधुनिक समय में अधिकांश अर्थशास्त्रियों का मत है कि राष्ट्रीय आय आर्थिक विकास का सही मानदंड नहीं है, बल्कि देश में प्रति व्यक्ति आय में होने वाली वृद्धि को उस देश में आर्थिक विकास के अधिसूचक के रूप में स्वीकार किया जाना चाहिए। इसका कारण यह है कि अल्प विकसित देशों में मुख्य समस्या जीवन स्तर में सुधार करने की होती है और जीवन स्तर का प्रत्यक्ष संबंध प्रति व्यक्ति आय से होता है। आइए अब हम तीसरे मापदंड की बात करते हैं, जो है आर्थिक कल्याण वृद्धि मापदंड। यह मानदंड राष्ट्रीय आय व प्रति व्यक्ति आय के स्थान पर लोगों के आर्थिक कल्याण या जीवन स्तर को आर्थिक विकास की कसौटी स्वीकार करता है। ओकन एवं रिचर्डसन के अनुसार यह आवश्यक नहीं है कि राष्ट्रीय आय व प्रति व्यक्ति आय के बढ़ने पर लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि हो जाए।
जीवन स्तर मुख्यतः उपभोग के स्तर पर निर्भर करता है, इसलिए देश में बढ़ता हुआ उपभोग व जीवन स्तर ही आर्थिक विकास का अधिसूचक है। मान लीजिए राष्ट्रीय आय में वृद्धि के साथ साथ प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ जाती है, पर सरकार द्वारा अधिकांश आय करों के रूप में अथवा अनिवार्य बचत योजनाओं के रूप में वापस ले ली जाए तो क्या इससे लोगों के उपभोग एवं जीवन स्तर में वृद्धि हो सकेगी? बिल्कुल नहीं। इसी प्रकार एक देश जैसे कुवैत से कच्ची सामग्री या खनिज आदि का अत्यधिक निर्यात किए जाने पर राष्ट्रीय आय में वृद्धि होती है, जिससे प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ने लगती है, परंतु देश का अपना उत्पादन अत्यंत निम्न स्तरीय है। क्या इस बढ़ी हुई राष्ट्रीय अथवा प्रति व्यक्ति आय को बिना उपभोग व जीवन स्तर में वृद्धि किए हुए आर्थिक विकास का सूचक माना जा सकता है? वास्तव में यह देखना चाहिए कि लोगों का जीवन स्तर अथवा उनकी उपभोग आवश्यकताएँ किस सीमा तक पूरी हो रही हैं। अहम सवाल यह उठता है कि राष्ट्रीय आय अथवा प्रति व्यक्ति आय के बढ़ाने का नहीं, बल्कि लोगों के वास्तविक जीवन स्तर में वृद्धि करने का है और इस पर ही संपूर्ण मानव समाज का कल्याण निर्भर करता है। इस मानदंड में कुछ विरोधाभास भी पाए जाते हैं, जैसे अल्प विकसित देशों में उपभोग वृत्ति पहले से ही अधिक होती है और इन देशों में उपभोग को कम करने के प्रायः प्रयत्न भी किए जाते हैं ताकि बचत में वृद्धि होकर अधिक पूंजी निर्माण संभव हो सके। अतः उपभोग को बढ़ावा देने का अर्थ होगा देश को विकसित अवस्था में बनाए रखना। दूसरा, उपभोग तथा जीवन स्तर अत्यंत भ्रमात्मक शब्द हैं जिनके निरपेक्ष माप संभव नहीं है। तीसरा, कल्याण के दृष्टिकोण को स्वीकार करने पर हम केवल यह ही नहीं देखते हैं कि क्या और कितना उत्पादित किया जा रहा है, बल्कि कैसे उत्पादित किया गया है यह भी देखना होता है। हो सकता है कि राष्ट्रीय प्रदा के बढ़ने के साथ साथ वास्तविक व सामाजिक लागतों जैसे पीड़ा, त्याग, शोषण, नैतिक पतन आदि में भी वृद्धि हो जाए और जो अंत में आर्थिक कल्याण को पुनः सीमित कर दे।